तो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं fantasy sports spy YouTube channel और मैं हूं गौरव। आज हम जो चैनल में एक बहुत बड़ा मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Premier League का match Liverpool versus Manchester United के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो दोस्तों बात की जाए Liverpool और Manchester United की, ये मैच एनफील्ड जो कि Liverpool का होम मैच है वहाँ आज रात 10 पीएम पे खेला जाएगा। अब आप जानते हैं कि Premier League में ये जो दो क्लब्स हैं ये बहुत बड़े राइवल्स हैं एक दूसरे के। इवन ये मैनचेस्टर डार्बी और मर्सीसाइड डार्बी, यानी कि मैनचेस्टर डार्बी जो Manchester United versus Manchester City होती है, वही मर्सीसाइड डार्बी जो Liverpool वर्सेस एवर्टन होती है, इन दो डार्बीज से भी ज़्यादा बड़ी राइवलरी है इन दोनों की और बहुत इन दोनों के फैंस एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा हेट करते हैं। ये आप सोशल मीडिया में भी देख सकते हैं, हर जगह देख सकते हैं। तो Liverpool और Manchester United का बहुत बड़ा मैच ये होने वाला है। काफ़ी एक्साइटेड भी है हम सब इस मैच के लिए। अब आप इस सीजन Premier League का पॉइंट्स टेबल देखेंगे तो फिलहाल थोड़ा यहाँ पे Manchester United Liverpool से अच्छा कर रही है। अगर आप देखेंगे लास्ट सीजन की चैंपियन है Liverpool, Premier League इन्होंने जीती थी और Manchester United ने भी टॉप फोर में फिनिश किया था। लेकिन इस सीजन आप देखेंगे Manchester United काफ़ी अच्छा कर रही है। 17 मैचेस में 11 विक्ट्रीज है, तीन ड्रॉ तीन लॉसेज हैं, 36 पॉइंट Manchester United के हैं, 34 गोल स्कोर किए और 24 गोल कंसीड किए हैं। तो बहुत अच्छा उनका डिफेंस भी अच्छा कर रहा है, उनका अटैक भी अच्छा परफॉर्म इस सीजन कर रहा है और नंबर वन पोजीशन में फिलहाल है। Liverpool ज़्यादा पीछे नहीं है, थर्ड पोजीशन में। हालांकि Liverpool को काफ़ी ज़्यादा इंजरीज़ के सेटबैक हुए हैं जिस वजह से भी उनके परफॉर्मेंस में गिरावट आई है। सेवनटीन मैचेस में नौ विक्ट्रीज, छः ड्रॉज, थोड़े ड्रॉज ज़्यादा है, लॉसेस दो हैं, thirty seven goal decent goal score किए। डिफेंस उनका अच्छा ही रहता है, बिना वैन डाइक के भी डिफेंस ने अच्छा ही किया है, इक्कीस गोल ही सिर्फ कंसीड किया है, थर्टी थ्री पॉइंट है। और Liverpool डेफिनेटली इस मैच को जीतना चाह के यहाँ पे Manchester United के बराबर आ जाएगी अगर ये मैच जीतते हैं तो पॉइंट्स टेबल में। तो आप इससे भी समझ सकते हैं, पॉइंट्स टेबल से भी समझ सकते हैं कि कितनी क्लोज और कितनी बड़ा ये मैच होने वाला है इन दोनों ही क्लब्स के लिए। अगर आप यहाँ पे देखते हैं लास्ट रिसेंट फॉर्म देखते हैं Liverpool की तो कुछ ज़्यादा खास नहीं है। लास्ट तीन मैचेस Premier League में बिल्कुल अच्छे नहीं गए, नहीं तो अभी आप देखते तो Liverpool ऊपर होती, लेकिन लास्ट तीन मैचेस में काफ़ी डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस है। सिर्फ एक गोल मारा है, वो भी one one draw West Brom जैसी कमज़ोर टीम के अगेंस्ट। उसके बाद एक गोललेस ड्रॉ न्यूकासल जैसी एक और वीक टीम के अगेंस्ट। उसके बाद एक जीरो से पिछले अपने Premier League मैच में साउथहैम्पटन से हारे। तो लास्ट तीन मैचेस एक बड़ी लॉस है और दो ड्रॉस है, यानी कि लास्ट तीन मैचेस में एक भी विक्ट्री नहीं। और एक और शॉकिंग पॉइंट है कि लास्ट तीन मैचेस में सिर्फ एक गोल स्कोर किया है Liverpool जैसी बड़ी क्लब ने। अब इससे पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये जो वन वन ड्रॉ हुआ था उससे पहले Liverpool एस्टन विला ने क्रिस्टल पैलेस को सात जीरो या सात एक के मार्जिन से हरा के आ रही है। तो उसके बाद लगातार तीन मैचेस में सिर्फ एक गोल मारना, इससे पता चलता है कि थोड़ा यहाँ पे जो मैनेजर है वो डिसअपॉइंटेड जरूर है Liverpool के परफॉर्मेंस से। और हम आज एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि Liverpool काफ़ी अच्छा करेगी मैन यूनाइटेड जैसे क्लब के अगेंस्ट अपने घर में।
मैन यूनाइटेड की रिसेंट फॉर्म अगर हम ये एफए कप वाला हटा दें, क्योंकि इन कप मैचेस की ज़्यादा वैल्यू नहीं होती है, तो रिसेंट फॉर्म देखेंगे काफ़ी अच्छी है। दो एक एस्टन विला को Premier League में हराया, उसके बाद एक कराबाओ कप में नॉकआउट में जरूर मैनचेस्टर सिटी से आ रहे हैं अपने आर्च राइवल से दो जीरो से। हालांकि उसके बाद फिर Premier League के मैच में पिछले मैच में एक जीरो से बर्नली को हरा के आ रहे। तो मैं Manchester United की रिसेंट फॉर्म को काफ़ी अच्छा कहूँगा एज़ कंपेयर टू Liverpool की रिसेंट फॉर्म। अब हम डायरेक्ट बात कर लेते हैं प्रोबेबल लाइनअप की। पहले सबसे मेन चीज़ बताऊँ, मैच है दोस्तों Liverpool के घर में एनफील्ड में। अब Liverpool अपने घर में दोस्तों हारती ही नहीं है, ईजिली नहीं हारती, इवन हारती ही नहीं है। लास्ट दो सीजन से अपने घर में ये मैच हारे ही नहीं है, तो बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है यहाँ पे Manchester United को Liverpool जैसे अपने आर्च राइवल्स को हराना। हालांकि Liverpool के पास भी वर्जिल वैन डाइक जैसा इनका एक सबसे बड़ा सुपरस्टार अनअवेलेबल है, ऑलमोस्ट पूरे सीजन के लिए बाहर हो गए। इनके डिफेंस थोड़ा वीक जरूर है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे Manchester United के लिए थोड़ी दिक्कतें जरूर होने वाली है Liverpool को हराने में। अब देखते हैं इनकी प्रोबेबल लाइनअप। एलिसन बेकर इनके गोलकीपर होने वाले हैं, डिसेंट गोलकीपर है, अच्छे सेव्स कर सकते हैं। चार डिफेंडर्स में जोल मैटिप और फेविनियो दो सेंटर बैक होंगे। अब मैटिप का खेलना फिफ्टी फिफ्टी, अगर ये नहीं खेले फिर रीस विलियम्स या एक और नेथन फिलिप्स, इन दोनों में से कोई खेलेगा जिनको उतना एक्सपीरियंस नहीं है। मैं एज्यूम कर रहा हूँ मैटिव मैटिप स्टार्ट करेंगे, इंजरी से वापस आ गए। इनके साथ make shift centre back Fabinho start करेंगे। दोनों ने अभी तक डिसेंट किया है वैन डाइक के जाने के बाद से। दोनों टैकल्स, इंटरसेप्शन, क्लियरेंसेस के आपको पॉइंट दे सकते हैं, पासिंग पॉइंट दे सकते हैं, हेडिंग एबिलिटी भी दोनों की अच्छी है। अब इनके दोनों फुल बैक्स को मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा, खासतौर पे लेफ्ट बैक एंडी रॉबर्टसन, इनके डिफेंडर, बेस्ट डिफेंडर मैं इन्हें कहूंगा अभी तक इस सीजन के। ये प्लेयर दोस्तों बहुत तगड़ी डिफेंडिंग करता है, टैकल्स, इंटरसेप्शन, क्लियरेंसेस करता है और अटैकिंग वाइज भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। मेरे हिसाब से लास्ट तीन सीजन से इनके best, one of the best player Robertson ही है। काफ़ी ज़्यादा अटैक करता है आगे के एरियाज में, बार बार क्रॉसेज डालते हैं, चांसेस क्रिएट करते हैं, असिस्ट करने में केपेबल है, इवन बीच बीच में रैंडम शॉट्स ऑन टारगेट लेके गोल स्कोरिंग में भी हेल्प करते हैं। तो रॉबर्टसन हंड्रेड परसेंट ये प्लेयर आपकी टीम में रहना चाहिए। मेरे हिसाब से अगर क्रेडिट मेंटेन ना हो फिर भी आपको ये रॉबर्टसन को सेक्रीफाइस इस मैच में तो नहीं करना चाहिए। Alexander Arnold right back position में खेलेंगे। इस सीजन थोड़ी फॉर्म में गिरावट आई है, लेकिन फिर भी अभी भी मैं इनको हाईली रेटेड करता हूँ। थोड़ा डिफेंडिंग वाइज उतने स्ट्रांग नहीं है, लेकिन अटैक बहुत अच्छा करते हैं। सारे राइट साइड वाले कॉर्नर्स लेंगे, फ्री किक्स बहुत एक्यूरेट लेते हैं, अटैक बहुत अच्छा करते हैं। आप डिफेंडिंग के भी थोड़े बहुत आपको पॉइंट देंगे। तो अलेक्जेंडर अर्नोल्ड और रॉबर्टसन आपकी टीम में डेफिनेटली होने चाहिए। तीन सेंट्रल मिडफील्डर्स यहाँ पे खेलेंगे, हेंडरसन, थियागो अल्कंट्रा और जीनी वाइनाल्डम। तीनों काफ़ी अच्छे हैं। थियागो अल्कंट्रा आपको याद होगा बायर्न म्यूनिख में पिछले सीजन ही ट्रिपल जीत के आ रहे हैं, जिसमें ucl, बुंदेसलीगा ये सब जीत के आ रहे हैं और यहाँ पे आके भी अभी तक डिसेंट सा परफॉर्म कर रहे हैं। काफ़ी पासिंग पॉइंट देंगे, काफ़ी टैकल्स, इंटरसेप्शन, क्लियरेंसेस के पॉइंट देंगे और चांसेस क्रिएट भी करते हैं। मैं इनको इन तीनों में सबसे पहले प्रीफर करूंगा, उसके बाद मैं प्रीफर करूंगा हेंडरसन को जो इनके कैप्टन है।
हेंडरसन दोस्तों डिफेंडिंग भी बहुत सॉलिड करते हैं, अटैक भी बहुत अच्छा करते हैं, दोनों जगह अपना रोल निभाते हैं, तो इन दोनों को मैं प्रीफर करूंगा। थर्ड मेरी चॉइस वाइनाल्डम रहेंगे, जो कि ज़्यादा सेंट्रल ही रहते हैं, उतना ज़्यादा अटैक करते नहीं है, इन दोनों से थोड़ा कम अटैक करते हैं। अब बात करता हूँ फॉरवर्ड थ्री में, मो साला आप सभी जानते हैं प्रीमियर लीग के one of the best player है, हालांकि रिसेंट तीन मैचेस में फॉर्म में थोड़ा डिप मारा है, लेकिन फिर भी इस मैच में सबसे बढ़िया कैप्टनसी की चॉइस रहेंगे, मेरे कैप्टन यही रहेंगे, पेनाल्टीज में भी यही है और Liverpool के बेस्ट प्लेयर है, goal assist chances create shots on target तो काफ़ी ज़्यादा लेते हैं, तो मो साला डेफिनेटली आपकी टीम में होने चाहिए। साडियो माने भी डेफिनेटली होनी चाहिए, साला के बाद इनके बेस्ट अटैकर है, ये भी goal assist chances create shots on target हर चीज़ में केपेबल है। अब एक प्लेयर है रॉबर्टो फिर्मिनो, इनके सेंट्रल फॉरवर्ड, अब इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। पहला रीज़न रहेगा उसका क्योंकि क्रेडिट प्रॉब्लम आपको होने वाली है। दूसरा रीज़न है ये बिल्कुल भी कंसिस्टेंट नहीं है, ये लगातार गोल किस कभी भी नहीं मारते, ऐसा नहीं होता कि कभी आज भी गोल मारा उसके नेक्स्ट में भी गोल मार रहे, ऐसे करके नहीं मारते। ये ऐसा जैसे आज के मैच में गोल मारेंगे तो उसके बाद दो या तीन मैचेस ये फ्लॉप ही रहते हैं, इसलिए इन पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये गोल असिस्ट नहीं कर सकते, केपेबल जरूर है, लेकिन ये ट्रस्ट वर्दी नहीं है, इसलिए फिर्मिनो को यहाँ पे मैं ड्रॉप करूँगा। लेकिन आपकी टीम में आप अगर आपको लगता है Liverpool पूरा वाइट वॉश करेगी, यूनाइटेड को गोल भी नहीं मारने देगी, फिर आप फिर्मिनो को जरूर ट्राई कर सकते हैं, असिस्ट गोल करने में केपेबल जरूर हैं। तो ये कुछ मोस्ट प्रोबेबली Liverpool की इलेवन रहने वाली है और ये जो मैंने येलो से कुछ प्लेयर्स हाईलाइट किए ये इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। अब बात करते हैं अपोनेंट Manchester United की। उससे पहले आप मेरे Telegram Channel से नहीं जुड़े तो काफ़ी कुछ आप मिस कर रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मारेंगे, टू पॉइंट फाइव के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से आपको जुड़ जाना है। लाइन अप आने के बाद इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल एसएल टीम में यहीं पोस्ट करने वाला हूँ। साथ ही हर आईएसएल मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम भी मैं यहीं पोस्ट करता हूँ Telegram Channel में, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर जुड़ जाइए। काफ़ी अच्छी हमारी फुटबॉल में जीएल और एसएल दोनों में विनिंग्स हो रही है। बात करते हैं Manchester United की, डेविड डगया इनके गोलकीपर होने वाले हैं और श्योरली इस मैच में काफ़ी सेव्स कर सकते हैं क्योंकि साला माने बहुत बहुत ऑन टारगेट लेते हैं, इवन बीच बीच में हेंडरसन फिर्मिनो ये सब भी काफ़ी ऑन टारगेट लेते हैं और मेरे हिसाब से पोजीशन भी Liverpool डोमिनेट करेगी, तो डेविड डगया काफ़ी अच्छे सेविंग पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। चार डिफेंडर्स में मैगवायर और बाई इनके दो सेंटर बैक होंगे, जिसमें बाई डिसेंट है लेकिन हैरी मैगवायर की हेडिंग एबिलिटी बहुत सॉलिड है। कॉर्नर्स में सेट पीसेस के थ्रू आपको गोल करके दे सकते हैं, काफ़ी टैकल्स इंटरसेप्शन के भी पॉइंट देंगे। Manchester United के कैप्टन भी है, तो मैगवायर को भी मैं इनके डिफेंस से डेफिनेटली रिकमेंड करने वाला हूँ। दो फुल बैक में वैन बिसाका और सौ खेलेंगे, सौ डिसेंट है, टैकल्स वगैरह के पॉइंट दे सकते हैं, थोड़ा बहुत अटैक भी करते हैं, लेकिन इनको राइट साइड से यहाँ पे मो साला को फेस करना होगा, तो इस मैच में थोड़ा स्ट्रगल साला के अगेंस्ट जरूर कर सकते हैं। लेकिन वैन बिसाका काफ़ी टैकल्स वगैरह के पॉइंट देता है, डिफेंडिंग बहुत अच्छी करते हैं, बीच बीच में अटैक भी करते हैं, तो मैगवायर के बाद मैं इनके डिफेंस में वैन बिसाका को प्रीफर करने वाला हूँ।
फ्रेड और मैकटोमिने दो सेंट्रल मिडफील्डर्स होंगे, थोड़ा ज़्यादा डिफेंडिंग करेंगे इस मैच में, थोड़ा डिफेंसिव ही खेलेंगे, लेकिन मैकटोमिने को आपको याद है बीच बीच में रैंडम गोल्स जरूर मारते हैं और इस मैच में भी केपेबल जरूर है गोल असिस्ट करने के, इसलिए मेरी पंट पिक रहेंगे। फ्रेड भी एक डिसेंट चॉइस है। फॉरवर्ड फोर में अब रैशफोर्ड के साथ दूसरे विंग में आजकल पॉगबा को जो ओले गनर सोल्शायर है Manchester United के मैनेजर, वो विंग्स में खिला रहे हैं लेफ्ट साइड में। अब इन दोनों की पोजीशन आज जरूर रोटेट होगी, कभी रैशफोर्ड लेफ्ट में खेलेंगे तो पॉगबा राइट में खेलेंगे, कभी पॉगबा लेफ्ट में रैशफोर्ड राइट में। लेकिन पॉगबा को फिर भी मैं इन पर ट्रस्ट नहीं करता, इन्होंने वर्ल्ड कप विनर जरूर है, आपको याद होगा 2018 में फ्रांस से वर्ल्ड कप विनर जीता इन्होंने, एक टाइम में one of the world best midfielder थे, लेकिन इंजरी ने इनका करियर ख़राब कर दिया। और यहाँ पर अभी तक रिसेंट फॉर्म इनकी अच्छी चल रही है, जो अभी लास्ट मैच हुआ था बर्नली वाला, इसमें विनिंग गोल इन्होंने ही मारा था, बहुत अच्छी वॉली मारी थी। लेकिन फिर भी ये भी फिरमिनो जैसे हैं, एक मैच इनका बहुत अच्छा जाता है तो अगले दो मैचेस खराब जाते हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ बिल्कुल ख़राब ही, ये भी ये भी केपेबल जरूर है टैकल्स वगैरह के पॉइंट देने के, इवन गोल असिस्ट करने के भी, लेकिन ट्रस्ट इन पे भी नहीं किया जा सकता। लेकिन रैशफोर्ड अगर क्रेडिट मेंटेन होता है डेफिनेटली आपकी टीम में होनी चाहिए। ब्रूनो फर्नांडिस के बाद इनके बेस्ट प्लेयर है, goal assist, chances create, shots on target हर चीज़ में केपेबल है। ब्रूनो फर्नांडिस आप सभी जानते हैं Manchester United के बेस्ट प्लेयर है, इस मैच में बहुत अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चॉइस भी रहने वाले हैं, पेनाल्टीज में भी यही होंगे, काफ़ी शॉट्स ऑन टारगेट लेते हैं, काफ़ी चांसेस क्रिएट करते हैं और कभी भी रैंडमली गोल असिस्ट कर सकते हैं। तो ब्रूनो फर्नांडिस हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहने चाहिए। एंथोनी मार्शल फॉरवर्ड पोजीशन में खेलेंगे। अब अगर मार्शल स्टार्ट नहीं करे फिर एडिसन कवानी स्टार्ट करेंगे, इन दोनों में से जो भी स्टार्ट करेगा वो डिसेंट चॉइस रहेगा। अब डिसेंट इसलिए रहेगा, हंड्रेड परसेंट इसलिए पिक नहीं कर पाएंगे आप क्योंकि क्रेडिट प्रॉब्लम आ रही है, तो मोस्ट प्रोबेबली इनको या तो आप ड्रॉप नहीं करते फिर आपको रैशफोर्ड को ड्रॉप करना पड़ेगा क्रेडिट मेंटेन के लिए। इसलिए कवानी और मार्शल दोनों केपेबल जरूर है गोल असिस्ट करने के लिए, लेकिन हो सकता है हमें इनमें से किसी एक को ड्रॉप जरूर करना पड़े। अब एक और प्लेयर एलेक्स टेलेस उनका नाम है, अगर ये स्टार्ट करते हैं फिर शॉ के प्लेस में स्टार्ट करेंगे। ये शॉ के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा अटैक करते हैं, थोड़ी अच्छी डिफेंडिंग करते हैं, तो ये एक अच्छी चॉइस इनके डिफेंस से हो सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ Manchester United की इलेवन थी मोस्ट प्रोबेबली, और ये मैंने येलो से हाईलाइट किए इनके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर इस मैच में रहने वाले हैं। तो ये मैंने दोनों टीम्स के इलेवन आपको बता दी। अब आ जाते हैं प्रिडिक्शन में। प्रिडिक्ट करना मैच बहुत मुश्किल है, तो फिलहाल मैं टू टू ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ। इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं Liverpool के अपने घर में उनको हराना काफ़ी टफ है और Manchester United की अवे फॉर्म भी काफ़ी अच्छी है, इसलिए दोनों को सेपरेट नहीं किया जा सकता। तो फिलहाल मेरी prediction two two draw safe prediction है, लेकिन ये मैच कुछ भी हो सकता है। जीएल में हमें two zero Liverpool, two zero Man United, two two draw, zero zero draw, one zero Liverpool, ऐसे करके अलग अलग कॉम्बिनेशन की आठ जीएल और एक एसएल टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मारेंगे, टू पॉइंट फाइव के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से आपको जुड़ जाना है। लाइनअप आने के बाद इस मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम मैं यहीं पोस्ट करूँगा, और साथ ही हर आईएसएल मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम भी मैं यहीं पोस्ट करता हूँ Telegram Channel में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर जुड़ जाइए मेरे Telegram Channel के साथ। तो दोस्तों ये था पूरा वीडियो, दोनों टीम्स के बारे में डिटेल इन्फो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। जय हिंद।